असलाम लेकुम मैं हूँ शबीना खुशाम दीधा आपको मेरे चैनल इजी रेसिपी बाई शबीना पे शुरू करते हैं लाताला के नाम से आज मैं आपके लिए चिकन टिकका बरेट बाइट की रेसिपी लेके हाजिर हूँ जो कि आज आपके अफ्तारी में भी काम आएगे और कलीद के दिन भी आपी से बहुत अच्छे से इंजवाय कर सकती हैं चिकन 200 ग्राम हमने लिया है उसको देखिए इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में हमने कट कर लिया है कुछ इस तरीके से एक बड़े साइस की प्यास को हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है चापर में डालके हमने बिल्कुल बारीक कर लिया है और बंद गोबी को भी देखे बिल्कुल बारीक कर लिया है एक टेबल इस्पून हमने यहाँ पे अदर कले सुनक का पेस्ट लिया है और ढही हमने एक प्याली ली है मसालॉ में आए देखते हैं एक चमच भरके हमने यहाँ भने दन्या पावडर लिया है आधा चमच लाल मिर्च जेना पावडर हमने लिया है, हस्ब जरुवत नमक, और काली मिर्च हमने एक चुट के लिए है, दो चम्मच यहां पे हमने भरके, टिक का मसाला पावडर लिया है, बिसमिल्ले रह्मानी रहीम, तेल को गरम होने के लिए रख देते हैं, जैसे ही तेल गरम होता हम उसमें प्यास करेंगे, लगभग एक से दो मिनिट, हमको बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, बस हलका सा इसे नरम करना है, अधर कलिशन का पेस डाल दिया है, थोड़ा सा खुश्बू आने देंगे, जैसी खुश्बू आती हम इसमें अपना चिकन एड़ कर देंगे, चिकन को भी तीन से पाने के साथ हम इसे अच्छे से बून लेंगे, उसके बाद हम इसमें अपनी दही को फेट के सामिल कर देंगे, और इसमें हम शामिल कर देंगे बंदगो भी, दोनों चीज को हम अच्छे से पका लेंगे, आज को थोड़ा कम रख के पकाएंगे, देखिए दही का पाने ब है बिरेड़ कुंण डो अंडिक हुर्ट के लिए रहे हैं और हमारे यहां पर शुखकी है म्रम हटे कम के किरी की आप अपनान के लिए आप और अगर माने थाधींगे को अब दाशर। में पालेगे को साइडों को तो प बीच नीए कि लिए यहald रखेंगे कि बिच में इस तरीके से करकोने मेशाン मईए बहुत ज़्यादा इस्टफिंग नहीं भरेंगे वरना हमारे बाइट फ्राय करते हुए फट जाएंगे इस तरीके से हम रख लेंगे हम नहीं मईदे और पानी का घोल बनाया था इसे उ हम साइड घो पे लगा लेंगे आपको डारेक सिर्फ पानी भी अपर लियसी त्टारे से हमेतो रख सम्मकर इसे seal कर देंगे आप हात के movement को ध्यान से देखिएगा बहुत हलकी हलकी हातों से करना है हमको बहुत जोर नहीं लगाना है वरना बेर टूट जाएगा देखे बिलकुल हलकी हातों से हमने कर लिया इस तरीके से बना के तयार कर लिया है अंडे में इसे डिप करेंगे फोक के मदद से इसका एक्स्ट्र अंडा हम झाल लेंगे बिल्कुल अच्छे से और ब्रेट करम्स में डालेंगे सुखे हाथों से इस तरीके से ऊपर उसके ब्रेट डालेंगे और देखिए इस तरीके से सेट करके हम रख लिये हैं इसी तरीके से हम फटा-फट से दूसरा भी करके आपको दिखा देते हैं देखिए इस तरीके से जाड लेजिए और इस तरीके से आप उसे ब्रेट से कोट कर लेजिए इस तरीके से आप करेंगे तो आपके हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे ना तो आपके बेरेट करम्स खराब होंगे, बिल्कुल देखिए सफाई से बन गया है, इसी तरीके से करते हुए, हमने अपने सभी बायट को बना के सेट करके रख लिया है, आईए एक चटपटी सी चटनी बना लेते हैं, हमने इसमें धनिया मिर्चा उलेसुन के पिसी पत्ते, थोड़ा सा नमक डालके हम चटनी को अपनी बना लेंगे, इसे साइड पे रखते हैं, आते हैं, फराई करने, बिसमिल्लह रहमानिर रहीं, तेल गरम है, हम इसमें अपनी बायट डाल रहे हैं, और बायट को हम ध्यान से साइडों को चेंज करते हुए फराई करेंगे, वरना बिरेट बहुत ही जल्दी काला पड़ जाता है, फटाफट से हम साइडों को चेंज करेंगे, चेंज करते हुए बनाएंगे, देखिए इस तरीके से बिल्कुल गोल्डेन कलर आ चुका है, हमारे बायट तैयार हो चुके हैं, आया इनिस सर्फ करते हैं, दे बात में लगा हुए बिलका इकान भी दबा दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आप लोगों की सभी परिशानियां दूर हूँ, आप लोगों को खुश हो आपाद रखे, एड की बहुत-बहुत मुबारक बाद, चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इंशाला, आल्ला हाफीज